यहां होली नहीं होला मनाते हैं लोग जानिए दोनों में क्या है फर्क गुरु गोविंग जी से जुड़ी ये है मानने ताएं नमश्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल सनातन धर्म में हिंदी तिथी के अनुसार फागुन मा में ही होली मनाई जाती है दर्बंगा में भी काफी धूमधाम से होली का त्योहार लोग मनाते हैं लेकिन दर्बंगा में एक जंगा ऐसा भी है जहां होली नहीं होला मनाया जाता है जिहां जिसमें रंग और पानी का इस्तिमाल नहीं होता है बलकि सिर्फ गुलाल होला खेला जाता है दर्भंगा में रहने वाले सिख समुदाय के लोगों के द्वारा इसे मनाया जाता है दरबंगा गुरु दुआरा के मुख्य ग्रंती भाई तरविंदर सिंग हैपी की माने तो उनके अनुसार होली और होला मोहला में काफी अंतर नहीं है गुरु गोविन सिंग जी ने होली का अर्थ बदल कर होला मोहला कर दिया था जिहां गुरु गोविन सिंग जी ने इसका मतलब बताया बहुजन विजे होली रंग और पानी से खेरी जाती है जबकि सिक धर्म में होला मोहला सिर्फ और सिर्फ अभीर गुलाल से खेला जाता है सिक समुदाय में रंग और पानी वाली होली बिल्कुल प्रतिबंदित है त्योहार दोनों समुदाय में एक ही है बस उसमें थोड़ा रंग और अभीर गुलाल का अंतर है होली का तुछुआर यह संकेत देता है की अब सर्द से गर्म मौसम में हम लोग प्रवेश कर रहे हैं बताते चलें कि सनाथन धर्म में भी जो पर्व और तुख रूहार होते हैं वही कुछ नकुछ संकेत वहाग ही होते हैं तो दर्बंगा में एक साथ होली और होला का तियोहार लोग मनाते हुए नजर आएंगे फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही हम मिलेंगे आपसे एक अगले वीडियो में अगले विशे के साथ तब तक के लिए आप हमें कॉमेंट में बताईए कि आपको इससे पहले होला और होली में अंतर पता था या नहीं तब तक के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल निक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल को धन्यवाद